हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है आपके YouTube channel creative study AK पर। एक ऐसा टॉपिक सामने आया है भाई जिसको लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है। अगर मैं बात करूं, लगभग 95% स्टूडेंट्स इस टॉपिक को लेकर कंफ्यूज हैं। टॉपिक क्या है? जो आप लोगों की Pdf है ना Answer Sheet की, वो कहाँ Send करें? रोल नंबर के ऊपर जो ईमेल दे रखी है उसके ऊपर Send करें, या जो हमें Alternate E-mail दे रखी है उसके ऊपर Send करें। तो ये ऐसा डाउट है जिस जो लगभग 90% स्टूडेंट्स को है। तो यही डाउट आप लोगों को इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। उसके अलावा भाई चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जो भी मैं वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। उसके अलावा भाई हमने एक टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है जिसके ऊपर हम 10 से 15 मिनट के अंदर सारे पेपर आप लोगों के लिए अपलोड कर देते हैं। अगर आप लोगों को वो ग्रुप ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाके उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा भाई अगर आप लोगों को फिर भी कोई डाउट है तो Instagram आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ से आप Instagram आईडी को फॉलो कर लो और मेरे से जो आपका डाउट है वो पूछ सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं इस टॉपिक के बारे में। अगर मैं एग्जैक्ट गाइडलाइंस के हिसाब से बात करूँ ना, तो गाइडलाइंस के अंदर ये बोला गया है कि जो स्टूडेंट को अपनी Pdf Send करनी है ना, पहले अपने रोल नंबर वाली ईमेल के ऊपर Send करनी है। यानी कि जो आप लोगों को आपके रोल नंबर के ऊपर ईमेल दे रखी है ना, सबसे पहले आप लोगों को उस ईमेल के ऊपर अपनी Pdf Send करनी है, ठीक है। उसके बाद देखो कई बारी क्या होता है, जब आप अपनी ईमेल Send करते हो ना पी उसके रोल नंबर वाली ईमेल के ऊपर, तो वहाँ पर भाई एक एरर आ जाता है। क्या आ जाता है? एरर। वो एरर लगभग एक दिन बाद आता है। तो उसके सॉल्यूशन के लिए यूनिवर्सिटी ने या कॉलेज ने Alternate E-mail प्रोवाइड की है। तो सबसे पहले आप लोगों को जो आपके रोल नंबर के ऊपर ईमेल लिखी हुई है ना, उसके ऊपर Send करनी है अपनी Pdf। Pdf Send कर दी, एक या दो दिन के बाद आपके पास एरर का मैसेज आता है। एरर का मैसेज आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, उस एरर के मैसेज का क्या लेना है, स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप लोगों को स्क्रीनशॉट प्लस जो आप लोगों की Pdf है वो आप लोगों को Alternate E-mail के ऊपर Send करनी है, ठीक है। एक बारी फिर से रिपीट कर देते हैं, जो एरर का मैसेज आया है प्लस आप लोगों की जो Pdf है वो दोनों अटैच करके आप लोगों को Alternate E-mail पे Send करने हैं। कई स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट Alternate E-mail पे Send कर रहे हैं, तो उनको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं भैया आगे। तो मैं आप लोगों को एडवाइस देता हूं कि आप डायरेक्ट Alternate E-mail पे Send ना करें, आप लोगों को अपनी Pdf उस मेल के ऊपर Send करनी है जो आप लोगों के रोल नंबर में या Admit Card में प्रोवाइड कर रखी है, ठीक है।
उसके बाद अगर आप लोगों को वो एरर का मैसेज शो होता है या एड्रेस not found, आप लोगों की मेल है जो डिलीवर नहीं हुई या कुछ इस तरह का मैसेज आता है, उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, उसका स्क्रीनशॉट लेना है, प्लस आप लोगों को अपनी Pdf दोनों अटैच करके जो आप लोगों की Alternate E-mail है ना उसके ऊपर Send करनी है, ठीक है। तो ये कंप्लीट प्रोसीजर है जो यूनिवर्सिटी ने बता रखा है। कई स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, E-mail पे भी Send कर रहे हैं रोल नंबर वाली पे, और जो उनको Alternate E-mail दे रखी है उनको उसके ऊपर भी Send कर रहे हैं। तो यार जो यूनिवर्सिटी ने गाइडलाइंस दी है ना, आप लोग उनको फॉलो करो, कुछ एक्स्ट्रा अपनी तरफ से ना करो, कुछ दिक्कत हो सकती है भाई आप लोगों को बाद में। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड लगभग 95 स्टूडेंट ऐसे हैं, 95% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको डाउट आ रहा है, और वो क्या कर रहे हैं, Admit Card वाली मेल पे भी Send कर रहे हैं और जो अल्टरनेट है उस पर भी Send कर रहे हैं। तो यार ऐसा ना करो, सबसे पहले आप अपने Admit Card वाली E-mail पे Send करो। अगर वहाँ पर कोई एरर आता है, वो एरर आने के बाद, वो एरर आने के बाद फिर उसको स्क्रीनशॉट लो, जो एरर आया उसका स्क्रीनशॉट लो, प्लस Pdf Alternate पे फिर Send करो, ठीक है। अल्टरनेट पे Send करने का ये कंप्लीट प्रोसीजर है। तो I think आप लोगों के डाउट क्लियर हो गए होंगे कि जो Pdf Send करनी है वो अल्टरनेट पे करनी है या रोल नंबर वाली पे करनी है। उसके अलावा फिर भी कोई डाउट आता है तो Instagram आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको फॉलो करो और मेरे पास मैसेज करो, आप लोगों को रिप्लाई 99% मिलेगा, ठीक है। Thanks for watching Creative Study AK, और चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।